अब फोर्थ क्वेश्चन बहुत ज़्यादा लेंदी है और पेपर में पूछते भी नहीं है, मैं सीधा बोलूं तो, ठीक है, लेकिन है आसान, लेंदी है, तो वही वाली बात है, जो काम की चीज़ होगी वो मैं करवा देता हूँ और कुछ चीज़ें आपको डायरेक्ट बताऊंगा, ठीक है, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। और एक मिनट मैं इसको पहले स्क्रीन पे ले लूँ, एक मिनट, ये क्या हुआ, चलो ये आ गया हमारा। इसको थोड़ा साइज हम थोड़ा कम करके सारी चीज़ें हमें लिखनी पड़ेंगी एक तो इसमें ना। देखो पहले ध्यान समझते हैं इसमें दे क्या रखा क्वेश्चन में हमें, ठीक है, पहले समझने की कोशिश करते हैं। एक हमें ए दे रखा है मैट्रिक्स, और ये देखो क्या है, एडजॉइंट ए का इनवर्स, समझ रहे हो, एडजॉइंट ए का इनवर्स है, यानी आपको पहले तो एडजॉइंट ए निकालना पड़ेगा और उसका इनवर्स निकालना है। क्या बात है, ठीक है। अभी तक तो हम एक मैट्रिक्स ए का निकालते थे इनवर्स, तो कुछ कुछ मोटा मोटा कर देखें तो हमें एक एडजॉइंट ए दिख रहा है, इनवर्स दिख रहा है। सबसे पहले तो आप लोग इस ए मैट्रिक्स को लेके इसका एडजॉइंट ए निकाल लें और इसका इनवर्स निकाल लें। सबसे पहला काम ये कर लें, बाकी चीजें बाद में, क्योंकि कंफ्यूज हो जाओगे फिर फालतू में। है सिंपल, कैलकुलेशन बहुत है। तो पहला काम तो ये करना है, फटाफट वीडियो को पॉज करो और एडजॉइंट ए और इनवर्स निकाल लो। अब आपको पता है इनवर्स के लिए हमें क्या चाहिए होगा, डिटर्मिनेंट ऑफ ए चाहिए होगा, ठीक है, तब जाके इनवर्स का फॉर्मूला लगेगा ना, one upon determinant of A into adjoint A. तब जाके हमें जो ए इनवर्स कहीं कहीं दिख रहा है इधर इधर, तो वो काम एटलीस्ट हमारा हो जाए, बाकी काम हम बाद में देखते हैं। तो अब मैं आपके लिए ये रिजल्ट लिखने वाला हूं, किसका, कि मैट्रिक्स ए का जो डिटरमिनेंट आ रहा है वो माइनस का थर्टीन आ रहा है, ठीक है, और एडजॉइंट ए जो है अगर आप निकालोगे, पूरा कायदे से फाइंड आउट करोगे एडजॉइंट, तो वो आ रहा है कितना, फोर्टीन इलेवन। मैं सब कुछ लिखूंगा कायदे से, बस आपको मेरे साथ साथ वीडियो को पॉज करके वो चीज़ फाइंड आउट कर लेना। और अगर ये क्वेश्चन समझ में आ जाए तो पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं कहूँगा, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत ज़्यादा लेंदी है, इतना ऐसा क्वेश्चन देते नहीं है सीबीएसएल, टाइम वेस्टिंग है, बहुत नया कॉन्सेप्ट सीखने को इसमें नहीं मिल, मिलेगा। तो fourteen eleven minus five, eleven four minus three, minus five minus three minus one, ठीक है, ये हमारा एडजॉइंट ए हो गया, ठीक है, ये हमारा एडजॉइंट ए आ गया। अच्छा, अब मैं जो इनवर्स की बात कर रहा था, इनवर्स कितना हो जाएगा, one upon determinant of A into adjoint A. तो ए इनवर्स जो है, ठीक है, वो हमारा हो जाएगा वन अपॉन माइनस का थर्टीन इंटू एडजॉइंट ए, यानी कि fourteen upon, sorry fourteen, fourteen eleven minus का फाइव, इलेवन फोर माइनस का थ्री, माइनस का फाइव माइनस का थ्री माइनस का वन। अगर इस माइनस थर्टीन को सेपरेट सब में डिवाइड भी कर दें तो फाइनली हमारा इनवर्स क्या हो जाएगा, अगर माइनस थर्टीन का डिवाइड करोगे तो माइनस का फोर्टीन अपॉन थर्टीन, माइनस का इलेवन बाई थर्टीन, क्योंकि नीचे जो माइनस होता है वो तो ऊपर पहुँच जाता है ना। अब minus five on minus thirteen तो माइनस माइनस कट जाएगा फाइव बाई थर्टीन, इसमें जाएगा तो माइनस का इलेवन बाई थर्टीन, इसमें जाएगा तो माइनस का फोर बाई थर्टीन, इसमें जाएगा तो माइनस माइनस कटेगा थ्री बाई थर्टीन आएगा। इसमें हमारे पास थोड़ा ऑप्शन है, इसको थोड़ा कम करके इसको थोड़ा ऊपर ले जाते हैं, ठीक है। और फिर ऐसे ये आ जाएगा five by thirteen, three by thirteen और ये वन बाई थर्टीन। फाइनली हमने एक काम कर लिया है, ए इनवर्स निकाल लिया है, ठीक है। अच्छा अब क्या करो, अब तुम्हें इसको इजी बनाना है ना, तो दो काम कर लो कि एक तो तुम्हें दिख रहा है कि एडजॉइंट ए का फर्दर इनवर्स निकालना है, अच्छा, और फिर इधर ए इनवर्स का एडजॉइंट निकालना है, तो ये कंफ्यूज करेगा आपको। तो एक काम करते हैं, थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि जो एडजॉइंट ए है आपका वो कोई एक नई मैट्रिक्स मान लेते हैं, थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि ये एक बी मैट्रिक्स के बराबर है। किसके बराबर है? बी मैट्रिक्स के। और थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि हमारा जो ए इनवर्स आया है वो एक कोई नई मैट्रिक्स सी के बराबर है, क्योंकि भाई वेरीफाई करना है, कुछ नया लेना पड़ेगा, नहीं तो कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक है। तो अच्छा, अगर एडजॉइंट बी ए को मैंने बी माना है और एडजॉइंट ए की वैल्यू बी है, तो बी को जरा मैं लिख लेता हूं, फिर कितना आ गया, बी बराबर एडजॉइंट ए है और ये एडजॉइंट ए लिख लो जरा पहले, थोड़ा सा कंफ्यूजन कम होगी। तो 14 11 minus five, 11 4 minus three, minus five minus three minus one, ये बी लिख लिया मैंने। अब ऐसा मैंने क्यों लिया, अब समझ में आएगा आपको क्यों। अब आपको अगर एडजॉइंट ए का इनवर्स निकालना था तो अगर मैंने एडजॉइंट ए को बी मान लिया तो थोड़ा अब लिखने में आपको आसान लगेगा कि आपको बी इनवर्स निकालना है, ठीक है। नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाओगे कि सर अब एडजॉइंट ए का इनवर्स कैसे निकालें। भैया एडजॉइंट ए भी तो एक मैट्रिक्स ही है, तो हमने उसको बी मान लिया। मतलब ये क्वेश्चन क्या है ना, टुकड़ों में बांट दिया बहुत ज्यादा कि भाई पहले ए इनवर्स देखो, सबसे पहले हमने क्या किया था, हमने क्वेश्चन में एक ओवरव्यू लिया कि ए इनवर्स तो चाहिए चाहिए, तो हमने पहले ए का डिटरमिनेंट निकाला, एडजॉइंट निकाला, फिर जो फॉर्मूला वो लगाया और हमने ए इनवर्स निकाल के रख लिया। अब ये कैसे यूज होगा अभी हमें नहीं पता, लेकिन हमें ये जरूर दिख रहा है कि यहां पे इनवर्स के साथ खेल हो रहा है और एडजॉइंट के साथ भी खेल हो रहा है, क्योंकि देखो यहां पे ए इनवर्स का इनवर्स निकल रहा है, यहां पे देखो एडजॉइंट ऑफ ए इनवर्स पूछा है, तो ए इनवर्स डायरेक्टली नहीं पूछ रहा है, कुछ खेल हो रहा है। तो एक काम कर लिया मैंने, ए इनवर्स को सी मान लिया और एडजॉइंट ए को बी मान लिया। तो अगर मैं पहले पार्ट की बात करूं आपसे, पहले पार्ट की, तो अगर थोड़ा मैंने चेंजेस कर दिए हैं इसके अकॉर्डिंग, तो क्या अब मेरा फर्स्ट पार्ट कहीं ना कहीं ये हो गया ना कि एडजॉइंट ए अगर बी है तो ये बी इनवर्स हमें प्रूफ करना है किसके बराबर, एडजॉइंट ऑफ सी, क्योंकि हमने ए इनवर्स को एक नई मैट्रिक्स सी मान लिया है। तो ये थोड़ा सा देखने में आसान है कि भाई हमें B inverse equal to adjoint C करना है। क्या आप मेरी बात समझ गए? अगर आपको ये चीजें समझ में आ रही हैं तो यार वीडियो को लाइक कर दो यार, ठीक है। तो यहाँ पे बी इनवर्स को आपको एडजॉइंट ऑफ सी के इक्वल करना है। अब देखो सी लिख लेते हैं जरा फटाफट। तो सी लिख लिया, क्योंकि सी ए इनवर्स के बराबर, तो सी कितना है, सी हमारा ये है ए इनवर्स। तो लिख लो पूरा, माइनस का फोर्टीन अपॉन थर्टीन, माइनस का eleven upon thirteen, five upon thirteen, ठीक है। फिर आपका है माइनस का इलेवन अपॉन थर्टीन, और फिर आपका है माइनस का four upon thirteen, three upon thirteen, five upon thirteen, three upon thirteen, और यहाँ पे वन अपॉन थर्टीन। इस तरीके से ये दे रखा है सी। ये हमारे पास क्या है, सी के इक्वल है ये। तो अगर ये सी के इक्वल है तो आपको अब क्या करना है, अब आपको इसका सी का एडजॉइंट निकालना है, और यहां पे क्या करना है, एलएचएस में क्या, बी इनवर्स, इसका इनवर्स निकालना है, तब जाके चीजें आपको मिलेंगी। अच्छा समझ में आ रही बात? तो सबसे पहले आपको इसको प्रूफ, फर्स्ट पार्ट को प्रूफ करना है, तो बी इनवर्स निकालना है। और बी इनवर्स कैसे निकलेगा, one upon determinant of B into adjoint B से। तो यानी बी का तो आपको एडजॉइंट निकालना पड़ेगा ना। तो अब मैं आपको बी का एडजॉइंट डायरेक्ट लिख देता हूं कितना आ रहा है, ठीक है। और डिटरमिनेंट ऑफ बी भी बता देता हूं कितना आ रहा है। तो डिटरमिनेंट ऑफ बी तो आ रहा है 169, डिटरमिनेंट ऑफ बी कितना आ रहा है 169, और एडजॉइंट बी जो है वो आ रहा है आपका, वो आपको आप निकाल लेना इस मैट्रिक्स का इन डिटरमिनेंट और एडजॉइंट। तो एडजॉइंट इसका आ रहा है माइनस का थर्टीन, ट्वेंटी सिक्स, माइनस का थर्टीन, ट्वेंटी सिक्स, माइनस का थर्टी नाइन, माइनस का थर्टीन, माइनस का थर्टीन, माइनस का थर्टीन, माइनस का सिक्सटी फाइव। तो ये इसका एडजॉइंट बी मिल जाएगा आपको, ठीक है। अब मैं थोड़ा सा इसको साइड में इधर ले जा रहा हूं, ठीक है। अब एडजॉइंट आ गया, तो अगर मैं इसका बी इनवर्स लिखना चाहूं तो कितना आएगा, B inverse equal to one upon determinant of B यानी one by sixty nine into adjoint B. अब एक काम करो, एडजॉइंट बी में यहां पे थर्टीन कॉमन ले लेते हैं, थर्टीन ले लो या थर्टीन। तो अगर आपने माइनस थर्टीन कॉमन ले लिया तो क्या बचेगा, यहां पे वन बचेगा, ये माइनस का टू बचेगा। अच्छा मैंने यहां पे माइनस वन बाई थर्टीन क्यों लिया मैं बताता हूँ। और यहाँ पे माइनस थर्टीन कॉमन लिया तो ये वन बचा, ये माइनस का टू आएगा और ये प्लस का थ्री आएगा, ये वन आएगा, ये वन आएगा, वन आएगा, क्योंकि माइनस बहुत ज़्यादा था इसलिए कॉमन ले लिया, और यहाँ पे फाइव आ जाएगा। आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? तो फाइनली अगर बी इनवर्स की मैं बात करूं, और इसको थोड़ा सा कम कर देता हूं, वो दिख तो रहा ही होगा आपको, ठीक है। तो फाइनली हमारा जो बी इनवर्स है, एक काम हमने फाइनली कर लिया है कि बी इनवर्स आ चुका है कैंसिल करने के बाद, माइनस का वन बाई थर्टीन ब्रैकेट में वन माइनस का two one minus two three one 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 five. तो भैया एक काम तो हो गया कि एल एच एस वाला पार्ट हमने बी इनवर्स निकाल के यहाँ पे रख लिया है, ये इसका रिजल्ट आया है, जरा चेक कर लें और बी इनवर्स की वैल्यू देख लें, क्या one minus two one minus two three one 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 five ऐसा आ गया है। अच्छा, किसके बराबर प्रूफ करना है? एडजॉइंट सी के बराबर बराबर प्रूफ करना है, इसीलिए ये ए बी सी इस तरीके से कर लिया है। तो देखो अब कोई दिक्कत नहीं है, ये सी है, तो अब जरा इसका कोई एडजॉइंट सी निकाल लोगे कि नहीं निकाल लोगे, कि पहले माइनर फिर कोफैक्टर। तो इस सी के जब आप एडजॉइंट निकालोगे तो मैं बता देता हूं इसका एडजॉइंट जो है सी का वो कितना आएगा, ठीक है, वो मैं पहले आपको बता देता हूं, ठीक है, फिर इसका डिटरमिनेंट भी देख लेंगे। तो सी का आपका जो एडजॉइंट है वो आएगा, ठीक है, सी का जो एडजॉइंट है, हाँ एडजॉइंट सी, एक मिनट, हाँ तो एडजॉइंट सी आपका आ रहा है, एडजॉइंट सी आपका आ रहा है। तो जब सब कुछ सॉल्व कर लोगे तो एडजॉइंट सी आपको मिल, मिलेगा यहाँ पे। तो थोड़ा मेहनत करनी पड़ेगी, एक तो फ्रैक्शन में भी है, तो माइनस का वन बाई थर्टीन आएगा, ठीक है, टू बाई थर्टीन आएगा, फिर ये माइनस का वन बाई थर्टीन आएगा, और यहाँ पे फिर आएगा नेक्स्ट रो में टू बाई थर्टीन, माइनस का थ्री बाई थर्टीन, और यहाँ पे माइनस, मैंने कहा ना ये क्वेश्चन पेपर में अब आप समझ रहे होगे कितना टाइम से मैं क्वेश्चन सॉल्व कर रहा हूं, और मैंने तो कुछ रिजल्ट तो डायरेक्ट लिख दिए, क्या ये पेपर में कभी आएगा? क्योंकि आधा घंटा तो इसको सॉल्व करने में लग जाएगा, इसलिए ये इंपॉर्टेंट नहीं है, बस समझ लो कि हाँ ऐसे ऐसे चीजें हो रही हैं, ठीक है। तो ये टू बाई थर्टीन, ये minus three by thirteen, minus one by thirteen, ये आपका माइनस का वन बाई थर्टीन, ये माइनस का वन बाई थर्टीन, और ये माइनस का फाइव बाई थर्टीन, ऐसा आपके पास रिजल्ट आएगा, ठीक है, ये रिजल्ट आ गया। तो अब अगर आपको ये प्रूव करना था कि बी इनवर्स एडजॉइंट सी के बराबर है, तो बी इनवर्स तो ये है और एडजॉइंट सी ये है, तो क्या इसमें हमें थर्टीन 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 डिवाइड में सब में कॉमन मिल रहा है, माइनस बी कॉमन ले लो, तो क्या बचेगा, यहां से वन, यहां से टू, यहां से माइनस वन। अगर माइनस कॉमन लिया है तो प्लस वाला माइनस हो जाएगा और ये प्लस हो जाएगा, ये प्लस वाला माइनस हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, ये भी प्लस, ये भी प्लस, ये भी प्लस, ये भी। क्या ये और ये सेम है? तो भैया पहला पार्ट तो हमने डन कर दिया, पहला पार्ट तो भैया डन हो गया, ठीक है। तो पहला पार्ट हमने डन कर दिया सी लेके। अब आते हैं जरा दूसरे पार्ट पे। अब दूसरे पार्ट में अच्छी बात यह है कि राइट हैंड साइड तो सॉल्व नहीं करनी है। क्यों नहीं करनी है? क्योंकि हमें यह प्रूव करना है कि ए इनवर्स का इनवर्स जो है वो ए के बराबर है। किसके बराबर है? ए के। तो इसमें हमें ज्यादा एफर्ट नहीं करना पड़ेगा। तो हमने पहले से ही ए इनवर्स को अगर सी मान लिया था तो सेकंड पार्ट को थोड़ा सा मैं अगर चेंज कर दूं, अगर मैंने ए इनवर्स को सी माना था तो मैं कह सकता हूं ना ये सी है, कि हमें सी इनवर्स जो है वो ए के बराबर प्रूफ करना है। सेकंड पार्ट में हमें क्या प्रूव करना है? सी इनवर्स को, सी इनवर्स को हमें ए के बराबर प्रूफ करना है। अब बताओ फिर से एक नया क्वेश्चन बन गया कि अगर ये सी है और मुझे सी इनवर्स निकालना है तो क्या वो one upon determinant of C into adjoint C होगा कि नहीं होगा? तो फटाफट इसका डिटरमिनेंट निकाल लो, सी का कितना आ रहा है। सी का जब आप डिटरमिनेंट निकालोगे तो अब मैं इधर लिख देता हूं, इधर ही लिख देता हूं, तो डिटरमिनेंट ऑफ सी आप निकाल के देख लेना, वो आपको मिलेगा डिटरमिनेंट ऑफ सी मिलेगा माइनस का वन अपॉन थर्टीन। क्या मिलेगा? माइनस का वन अपॉन थर्टीन मिलेगा, ठीक है। क्या मिलेगा? माइनस का वन अपॉन थर्टीन आपको मिल जाएगा, ठीक है। क्लियर सबको? अब जैसे ये मिलेगा, ठीक है, और अब आपको जरूरत पड़ेगी किसकी? अब जरूरत पड़ेगी, और यहां पे क्वेश्चन में जो, एक मिनट, जो क्वेश्चन आपको दे रखा है यहाँ पे ए जो मैट्रिक्स, ए मैट्रिक्स जो थी वो यहाँ पे पीपीटी में जो पीडीएफ है वो गलत गलत था। यहाँ पे देखो वन था, ये माइनस टू था, मैं चेंज कर रहा हूँ, यहाँ पे माइनस टू है, आप अपनी कॉपी बुक में चेक चेक कर लेना ये चीज़, ठीक है, नहीं तो फिर बाद में गड़बड़ हो जाए। तो ये है बुक में, ठीक है, माइनस टू, ये माइनस टू। सोचो एनसीईआरटी पीडीएफ जो डाउनलोड डाउनलोड करते हैं ना लोग वेबसाइट से, उसमें तक एरर रहती है, ठीक है। तो ये है थोड़ा चेंज, ठीक है। तो फिलहाल वो ए है, ठीक है, हालांकि हमने उसका यूज ही नहीं करा है। आप लोग, हाँ, अगर आप क्वेश्चन अभी लाइव देख रहे होगे मेरा, ठीक है, तो कुछ बच्चे बहुत परेशान होने वाले, पता क्यों? अगर उन्होंने अभी इधर तक वीडियो नहीं देखा होगा और वो लग गए होंगे इसका डिटरमिनेंट निकालने में, कहेंगे सर आंसर ही नहीं आ रहा है, सर आपने आंसर कैसे लिख दिया माइनस थर्टीन, ये तो आंसर ही नहीं आ रहा है, ठीक है। तो भाई ये चेक कर लेना, यहाँ पे थोड़ी सी एरर है क्वेश्चन में ही, वो मैंने सही कर दी है फिलहाल, ठीक है। चलो, तो अगर आप इस सी का डिटरमिनेंट निकालोगे तो ये आएगा। और अब जरा सारी वैल्यूज देखो, एडजॉइंट हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं, तो अब एडजॉइंट हमारा ऑलरेडी ये निकला रखा है, तो थोड़ा माइंड में कर लें कैलकुलेशन। देखो one upon determinant of C है तो वन अपॉन ये रहेगा और ये मल्टीप्लाई में, क्या ये दोनों कट जाएंगे? तो फाइनली हमें ये रिजल्ट मिलेगा कि नहीं मिलेगा? सी इनवर्स में क्या मिलेगा? सी में हमें मिलेगा क्या मिल जाएगा C inverse? One minus two one minus two three one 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 five, यही तो मिलेगा। जरा पुट करके देख लो, डिटरमिनेंट ऑफ सी ये और ये है, तो ये और ये तो कटेगा ना, डिवाइड में है ना, तो क्या ये फाइनली ए के बराबर आ गया, और यही तो प्रूव करना था। तो ये था इतना सारा, ठीक है। तो भाई ये क्वेश्चन पेपर में तो नहीं आएगा, लेकिन मैंने सारा प्रोसेस जरूर बता दिया है कि कैसे आपको इसको करना है। चलिए ये नोट कर लीजिए और आगे।